आप में से काफ़ी लोग परेशान होंगे कि यार AI ने तो हमारी job kha जानी है। कौन कौन परेशान है, ज़रा हाथ खड़ा करें। ऑब्वियसली अगर फिजिकल क्लास में होता तो आप ऐसे ही हाथ खड़ा करते और most of you guys should have said यार ये डेटा साइंस की भी job जा रही है, यार ये AI जो बना रहे हैं उनकी अपनी job चली जानी, पीछे तो रह ही क्या गया। ओ भाई अगली बात ਤੁਹਾਨੂੰ पता है, बिलीव मी, job उसकी जाएगी जो AI को सीखेगा नहीं। जो AI को सीख रहा है ना वो AI से एक कदम आगे ही रहेगा। So there are few jobs जो ऑलरेडी जा चुकी हैं and there are few jobs जो अभी जाने वाली हैं generative ai की वजह से। वो जॉब्स कौन कौन सी हैं, let's look into those. सबसे पहले जनाबे वाला प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन लिखने वालों की job जा चुकी है, ठीक है, और जो कॉपी राइटिंग करते थे मार्केटिंग टूल के लिए उनकी job जा चुकी है। वेब कंटेंट बनाने वालों की job जा चुकी है, वरना वेबसाइट बनाने से पहले आपको कंटेंट राइटर चाहिए होता था जो जनरेट करता था आपका बेसिक वेबसाइट का कंटेंट, ठीक है, उनकी job जा चुकी है। अब जिनको पता है generative ai का वो कभी भी किसी से नहीं लिखवाते, वो खुद बताते हैं और generative ai उन्हें जनरेट करके देती है। Then initiating interactive sales outreach, उनकी भी job ख़तरे में है and this can be replaced by AI। क्यों? क्योंकि इंटरैक्टिव सेल्स आउटरीच जो होती है वो बेसिकली आप क्या करते हैं, जब किसी को कोई चीज़ भेजते हैं, उनसे सर्विस वगैरह कंडक्ट करने हैं, या आप आउटरीच में जाके लोगों को बताते हैं कि हमारी प्रोडक्ट क्या कर रही है, उसका सिंपल सा रूल generative ai के थ्रू आप जनरेट करके कुछ भी बना सकते हैं and then you can take it with you. Then answering customers question, chatbots ने ऑलरेडी इसको बहुत अच्छे से गायब कर दिया। Even though people have implemented these chatbots, banks ने खास तौर पे व्हाट्सएप के ऊपर भी ये काम स्टार्ट कर दिया कि व्हाट्सएप के ऊपर आप मैसेज करें, एच बी एल हो गया, यू बी एल हो गया, जो पाकिस्तान के बैंक्स हैं, तो आपको वो वहीं पे आंसर्स दे देते हैं। Then making graphics for web pages, everything has been automated. इसके अलावा आपको भी पता है कि there are many things which has been replaced already. Content writers जा चुके हैं, ठीक है, जो ग्रामर को करेक्ट करते होते थे, कॉपीराइट, अ, जो चेक करते थे, वो भी जा चुके हैं। ग्रामर, पंक्चुएशन, इधर उधर की चीज़ें आप उठा के इसमें टेक्स्ट डालें, सब कुछ रिमूव। ग्रामरली एक बहुत बड़ी कंपनी थी, उसको सारे का सारा नुकसान इसकी वजह से हुआ है। अगर आपको याद होगा, ग्रामरली एक टूल था जिसको आप यूज़ करके इंग्लिश में प्रो-, अ, डिफरेंट किस्म की चीज़ें सेट करते थे, कॉमा हो गया, मिस्टेक हो गई, या पंक्चुएशन की मिस्टेक्स हो गई, सेंटेंस की मिस्टेक्स, स्पेलिंग मिस्टेक्स। अब ये चैट जीपीटी कर रहा है, ईजिली कर रहा है, and there are some extensions which you can use and it's totally free. तो ग्रामरली जो लोग सब्सक्रिप्शन लेके यूज़ करते थे, अब उन्हें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। Then there were tools जो आपकी कंटेंट को स्पन कर, स्पिन करते थे। स्पिन का मतलब होता है कि नया कंटेंट देते थे। वो बेसिकली generative ai की बेस पे ही चलता था काम, लेकिन छोटे लेवल पे। अब चैट जीपीटी ने उसे भी रिप्लेस कर दिया। So there are many tools, many industries which has been actually turned off. एक बहुत बड़ी एग्जांपल कोडिंग की दुनिया के अंदर आपको याद होगा स्टैक ओवरफ्लो एक वेबसाइट है और ये बहुत आला वेबसाइट होती थी। मैं यही कहूँगा कि ये उन लोगों के लिए जो प्रोग्रामिंग में जंप इन कर रहे थे या कोडिंग सीख रहे थे, उनके लिए गोल्ड माइन थी। चैट जीपीटी के आने से, कोड गिटहब को पायलट के आने से उसकी तरफ जाते ही बहुत कम है लोग। उनका अपना रेवेन्यू जनरेशन सारे का सारा इसकी वजह से रुक गया। But now they are starting implementing generative AI या AI in their tools as well, और वो इंशाल्लाह बहुत जल्द लॉन्च भी करने वाले हैं। सो यू कैन इमेजिन कि बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज ऑलरेडी ख़त्म हो चुकी हैं एंड आपकी जॉब भी ख़तरे में पड़ सकती है if you don't learn AI. Just imagine जो काम आप कर रहे हैं वो अगर AI करना स्टार्ट कर दे तो आप क्या करेंगे, ठीक है। गूगल ने कई बंदे फायर कर दिए। और रिसेंटली आप देख रहे थे कि इंडियन कंपनीज़ हैं, अमेरिकन कंपनीज़ हैं, कोविड नाइन्टीन में कई लोगों को फायर किया, AI की वजह से भी किया और AI के बगैर भी किया। बट एट दी एंड आपसे रिक्वेस्ट ये है, AI सीखें और अपने आप को मजबूत तरोताज़ा रखें माहौल के हिसाब से। आज एक मीटिंग में एक बंदा कह रहा था, गोरा था, वो ये कह रहे थे कि जी हमारा जो लर्निंग का टाइम स्पैन है, शेल्फ लाइफ है, वो बहुत कम हो चुकी है। अगर आप आज कुछ सीखते हैं ना, या आप डिग्री आज करके बैठ गए हैं, अगले पाँच साल में वो डिग्री नाकाम हो जानी है। रीज़न क्या है? न्यू टेक्निक्स आ रही हैं। जैसे लोगों को बताया नहीं जाता था कि AI क्या है, ये दो हज़ार उन्नीस, अठारह उन्नीस के बाद AI ने बूम पकड़ा, अब लोग इसमें बाकायदा डिग्रीज कर रहे हैं। और यार उन बेचारों का क्या कसूर है जिन्होंने सादा कंप्यूटर साइंस में पीएचडी कर ली है, उनको तो ये पता भी नहीं होगा। अगर पता है दैट्स गुड थिंग, नहीं पता तो आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि टाइम स्पैन ऑफ लर्निंग बहुत ज़्यादा कम हो गया है, सॉरी शेल्फ लाइफ ऑफ आपकी लर्निंग जो है वो कम हो गई है। यानी जो चीज़ आप आज सीख रहे हैं अगले पाँच छः माह में वो और भी एडवांस हो रही है। जब ये हमने कोर्स स्टार्ट किया था छः माह का, स्टार्ट के अंदर कंटेंट थोड़ा सा डिफरेंट था, लेकिन नई ऐसी चीज़ें आ चुकी हैं इस कोर्स के अंदर, I have to include them in our course, ख़ासतौर पे generative ai के लेक्चर्स और ट्रांसफार्मर्स के लेक्चर्स और बाकी चीज़ों के लेक्चर्स। सो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, छः माह का हमारा कोर्स आप ज़रूर करें, पहले दिन से स्टार्ट करें and then you can learn from basic level. Coding क्या है, कैसे करनी है, AI क्या है, कैसे करनी है, डेटा क्या है, कैसे समझना है, साइंस क्या है डेटा के पीछे, कैसे समझनी है, डेटा को एनालाइज कैसे करना है, विजुअलाइजेशन कैसे करनी है, मशीन लर्निंग क्या है, Deep Learning क्या है, मैथमेटिक्स क्या है, मैथमेटिक्स तक हमने पढ़ाई हुई है, स्टेटिस्टिक्स पढ़ाई हुई है, उस पर बुक भी पब्लिश की हमने इसी कोर्स के दौरान। सो जस्ट इमेजिन कि आप छः माह के अंदर पूरा ट्रेन हो सकते हैं, then you can learn a lot of things on your own. और मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, उन्हें एक्सप्लोर ज़रूर करें। और आज के लिए इतना ही, इसी के साथ ही आज का लेक्चर जो है उसे हम फिनिश करते हैं।